एक बहुत सुंदर एक बहुत सुंदर कथा है अयोध्या की। भगवान शिव कैसे अयोध्या जाते हैं। कथा इस प्रकार से आती है कि एक बहुत अयोध्या में एक बार समाचार फैल गया कि बहुत ही अच्छे ज्योतिष आए हैं। और मतलब वो आग की तरह फैल रहा था ये समाचार, ज्योतिष आया ज्योतिष आया, सैकड़ों सैकड़ों लोग मिलने जा रहे थे। मतलब गली में, किसी नुक्कड़ पे, किसी दुकान के सामने, <laughs> जगह जगह सब जगह अयोध्या में लोग एकत्र हो रहे थे। अरे हमको भी मिलना है, हमको भी मिलना है, हमको भी मिलना है। किसी की वो ज्योतिष कुंडली देख रहे थे, किसी का वो हाथ देख रहे थे, और वो इतने आसान से देख रहे थे, मानो जैसे बच्चा खेलता है ना एक बॉल के साथ, ऐसा वो बड़ी आसानी से ज्योतिष देख रहे थे, बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छे से। लेकिन एक्चुअली वो दिख तो ज्योतिष रहे थे, लेकिन काम कुछ और था उनका। वो क्यों आए थे अयोध्या में, उनके मन में इच्छा कुछ और थी। वो एक्चुअली मानो एक चोर है, कुछ चोरी करने के लिए आए हैं और रूप बदल के आए हैं, एक ज्योतिष का रूप लेके आए हैं। कोई बहुत कीमती चीज अयोध्या में थी। बड़े ध्यान से वो अपने लक्ष्य की तरफ जा रहे थे, एक गली, दूसरा गली, दूसरा महल, तीसरा महल होते हुए मानो अपना मार्ग, अपना प्लान, रूट बना के रखा है कि इस जगह पे जाएँगे। और जैसे ही उनको दिखा कि मेरा जो डेस्टिनेशन है, मेरा जो लक्ष्य है वो नजदीक आने वाला है, वो और धीरे हो गए और बड़े रिलैक्स हो गए कि फाइनली मैं आ गया और जल्दी ही वो चीज मिलेगी जो लेने आया हूँ। उनको एक्चुअली अयोध्या में जो महाराज दशरथ हैं उनके महल के पास जाना था और एक बार उनका जो सबसे कीमती खजाना है उसके दर्शन करने थे। वो क्या है? राम जी। तो ये जो ज्योतिष है, ये साक्षात भगवान शिव थे। तो भगवान शिव ज्योतिष का रूप लेके आए और उनको बहुत तत्पर था कि एक बार तो राम जी के दर्शन कर लें, जो कि अयोध्या का सबसे कीमती धन है, एक बालक के रूप में भगवान रह रहे हैं। और कौशल्या जो राम की माता है, उन्होंने मालूम चला कि एक ज्योतिष आया है, उनकी भी इच्छा थी मेरे पुत्र का, हमारे बच्चों का ज्योतिष दिखाएँ उनको, उनसे पूछें कैसा है इनका। तो उन्होंने रिक्वेस्ट भेजा ज्योतिष को कि हाँ मुझे मिलना है आपसे, हमसे मिलने आओ। महारानी है, बोल सकती है। ज्योतिष तो इमीडिएटली तभी का तभी एग्री हो गए, उसी की तो वेट कर रहे थे, शिव जी आए थे ज्योतिष का रूप लेके। लेकिन बाहर से ऐसा दिखाया जैसे कोई एक्साइटमेंट नहीं है, जैसे नहीं हाँ ठीक है बुलाया है ना आते हैं, बाहर से कुछ शो नहीं किया। और बड़े ही सम्मान से उनको कौशल्या के महल में लेके गए, जहाँ पे वो अपने सबसे प्रिय धन जो उनका पुत्र है राम जी के साथ प्रतीक्षा कर रही थी। और जब शिव जी ने पहली बार माता कौशल्या के सामने आए और राम जी को एक बालक के रूप में देखा, शिव जी बिल्कुल स्तब्ध हो गए। मतलब ऐसा सुंदर रूप के दर्शन। और उसके बाद जो हुआ, शिव जी बिल्कुल डिस्टर्ब हो गए, जैसे मानो उनका पूरा प्लान फेल हो गया हो। क्या हुआ?
शिव जी ने सोचा नहीं था ऐसा होगा। शिव जी तो खड़े थे, दर्शन ले रहे थे बड़े प्रेम से, उनके नेत्रों का मानो पूर्ण रूप से पोषण हो रहा है, आँखें बहुत प्रसन्न है, मानो आँखें नाच रही हों कि आज जो देखना था देख लिया, ऐसा रूप देख लिया। लेकिन माता कौशल्या ने राम जी को इशारा किया और जैसे मानो थपथपाया पीठ पे, जाओ बेटा, और वो भागते हुए आए और उन्होंने वो ज्योतिष के चरणों को स्पर्श कर लिया, झुक गए, प्रणाम किए। तो बड़े ज्योतिष हैं, पंडित हैं, ब्राह्मण हैं, तो बालक को बोला जाओ उनका आशीर्वाद लेके आओ। और शिव जी ने कभी सोचा नहीं था कि राम जी आके मेरे चरण स्पर्श करेंगे। उनको बहुत बुरा लगा, वो चाहते ही नहीं थे वो कि ऐसा कुछ हो जाए। बोले तो बड़ा अपराध हो गया कि इतना अपसम्मान है शिव जी को राम जी के प्रति। शिव जी बड़े उस समय मतलब एक मानो उनके होश उड़ गए हों और बहुत ही उनको शर्मिंदगी महसूस हो रही हो कि अरे राम जी ने मुझे मेरे पांव को स्पर्श किया, मेरे चरणों को स्पर्श किया। उसके बाद देखिए शिव जी इतने होश उड़ गए, उसके बाद उनके सामने क्या क्या चला, क्या क्या हुआ, मानो एक धुंधलापन हो गया, उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था, कुछ याद नहीं रह रहा था। उनके बस दिमाग में एक ही आवाज चल रही थी, उनको कुछ सुनाई नहीं दे रहा था, लोग क्या बोल रहे हैं, क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं। उनके मन में केवल एक ही फोकस था। वो क्या, वो किसी और चीज पे फोकस नहीं कर रहे थे, वो ये सोच रहे थे कि ये इतना बड़ा अनर्थ कैसे हो गया, राम जी ने मेरे पांव कैसे छू लिए, राम जी ने मेरे पांव कैसे छू लिए, राम जी ने मेरे पांव कैसे छू लिए। ऐसा नहीं राम पे गुस्सा आ रहा है, शर्मिंदगी महसूस हो रही है कि राम के प्रति सम्मान है उनका इतना, वो उनके पूजनीय है उनके लिए, उन्होंने आके पांव छू लिए। कुछ घंटे हो गए और जब वो अयोध्या से बाहर जा रहे थे, वो सोच रहे थे ये सब जो अनर्थ हो गया इसका प्रायश्चित कैसे करेंगे। तब उनको एक आइडिया आया और तत्क्षण वो अयोध्या से चले गए और हजारों हजारों योजना दूर, मतलब काफी मील, काफी किलोमीटर दूर, दक्षिण भारत में अंजनाद्रि पर्वत के ऊपर प्रकट हो गए भगवान शिव। और वहां पे अंजनाद्रि पर्वत के ऊपर आने के बाद उन्होंने सोचा, विचार किया क्या करना चाहिए। उन्होंने सोचा ये जो मेरे साथ मुझसे गलती हो गई है, राम जी ने आके मेरे चरण छू लिए, मुझसे बड़ा अपराध हो गया, इसका एक ही तोड़ है, इससे बाहर निकलने का एक ही तरीका है, अगर मैं राम जी की कुछ विनम्र सेवा करूं। और राम जी की सेवा तभी कर सकता हूं, सोचा कैसे कर सकता हूं, अगर शिव रूप में जाऊंगा तो राम तो सेवा करने नहीं देंगे। तो उन्होंने सोचा अपना ही एक अंश जिनसे राम जी आसानी से सेवा ले लें, उस रूप में जाता हूं।
और उन्होंने सोचा अभी मेरा ही एक अंश अंजनाद्रि पर्वत पे रह रहा है, और वो कौन है? हनुमान जी। उन्हीं से, उन्हीं को तो उसी पर्पस के लिए तो आए थे। और कोई उनके लिए बहुत कठिन नहीं था हनुमान जी को मनाना। तो उनके लिए ऐसा मुश्किल नहीं था, उनको मालूम था हनुमान जी तो एवर रेडी है सेवा के लिए, और उनकी माता अंजना बहुत खुश होंगी। तो हनुमान जी को उनके साथ अंजना माता जो है उनकी उत- बड़े उत्साह में उनको अयोध्या लेके जाने के लिए आए। और जब भगवान शिव अयोध्या वापिस आए राम जी से मिलने के लिए, उनके पास एक बेटर प्लान था इस बार। एक ऐसा प्लान, ऐसी योजना जिनसे उनको पक्का था कि इस बार कोई शर्मिंदगी का अनुभव नहीं होना पड़ेगा। वो किस रूप में आए? पहले ज्योतिष रूप में आए थे, इस बार उन्होंने सोचा एक मदारी होता ना जो बंदर को ट्रेन करता है, उस रूप में जाएँगे, मंकी ट्रेनर। और साथ में हनुमान जी को वानर को लेके जाएँगे, वानर रूप में है जो कि, उनको लेके जाएँगे। और बहुत ही फुर्तीला होता है ना बच्चा, जैसे बहुत नटखट, वैसे बालक उस बालक के रूप में लेके जाएँगे। और मदारी के रूप में अपना डमरू बजाते हुए, और सैकड़ों सैकड़ों अयोध्यावासी आ गए, अरे कुछ बंदर कोई करतब दिखाएगा, उछलेगा कूदेगा इधर से उधर से, वो देख के आनंद होगा, सब इकट्ठे हो गए। बोले जो मेन सेंटर था अयोध्या का, वहाँ पे सब इकट्ठे हो गए। और इतना ऐसी सुंदर करतब उस वानर रूप जो हनुमान जी ने दिखाया, ऐसा सब बहुत खुश। और वो इतना बढ़िया से करतब चल रहा था कि जैसे जैसे उनका डमरू, ड्रम बीट्स जो बज रहा था, जो भी उनका ड्रम लेके गए थे वो शिव जी, वो बजा रहे थे, उससे वो परफेक्ट मैच हो रहा था। और तब उन्होंने सारे के सारे बच्चे बड़े प्रभावित हो गए, क्योंकि बच्चों को ये सब में बहुत इंटरेस्ट होता है, तो बच्चों को, और वैसे भी राम जी तो बालक रूप में ही थे, उनको आकर्षित करना था। थोड़ी देर हो गया, उसके बाद थोड़ा परफॉर्मेंस दिखाया, उसके बाद ये मदारी अपने बंदर को लेके आगे चले गए, monkey trainer and the monkey उस रूप में गए थे, भगवान को आकर्षित करना था। थोड़ा दूर गए, पूरा जो क्राउड पीछे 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 पीछे, क्योंकि वो क्राउड भी पूरा छोड़ ही नहीं पा रहा था, उनको इतना मजा आ रहा था। और सब क्राउड ऐसा अट्रैक्ट हो गया जैसे चुंबक आकर्षित करता है ना लोहे को, वैसे चुंबक की तरह ये लोग काम कर रहे थे। और सब सोच रहे थे ये जो ट्रेनर है, जो मंकी ट्रेनर है, जो मदारी है, इतना एक्सपर्ट है अपना ड्रम बजाने में, ऐसे लगता है साक्षात शिव आए हैं। लोगों ने ये बोली डाला कि वो बजाई इतने अच्छे। अभी बोलते हैं ना सूरज को आप छिपा नहीं सकते, तो शिव जी जब अपना ड्रम बजाएँगे, अपना डमरू बजाएँगे, तो नेचुरली कोई भी समझ तो जाए, कला में तो दिख रहा है ना कौन है, चाहे कितना ही रूप बदल के छुपाने का कोशिश करे। और बच्चे अयोध्या के, उन्होंने तो ऐसा घेर लिया, उनको सारा अटेंशन।
दशरथ महाराज और उनकी तीन रानियाँ भी खींची चली आई, क्योंकि चार बच्चे जा रहे हैं और दशरथ महाराज और उनकी रानियाँ बस ये बच्चों के पीछे पीछे, इतना बच्चों के प्रेम से उनके इतने मंत्रमुग्ध हो गए थे, छूटता नहीं था वो साथ। तो मंकी मंकी ट्रेनर अपना मदारी जो है और उनके साथ ये वानर जो है, अ, अभी तक तो इतना उछल रहे थे, इतना करतब दिखा रहे थे, जैसे राम जी आए, आह इसी का तो वेट कर रहे थे, जिसके लिए नाचना था, जिसके लिए कूदना था, और अब वो आ गया तो और उछल के कूदेंगे और दिखाएँगे और मुस्कुरा के दिखाएँगे, हँसते हँसते दिखाएँगे और बार बार उनकी तरफ देखेंगे, उनके चेहरे पे क्या एक्सप्रेशन है, और उनके चेहरे पे मुस्कान दिखेगी तो इनका और परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा। फिर उनके चेहरे पे देखेंगे और उनका एक्सप्रेशन अच्छा हो गया राम जी का, फिर इनका और मुस्कान बढ़ जाएगा, फिर उनका और, ऐसा करके कंपटीशन चलता रहेगा। और ऐसा ऐसा डमरू बजाया शिव जी ने जो एक साधारण मनुष्य के लिए संभव ही नहीं था। देखने वाले सब लोग ऐसा मंत्रमुग्ध हो गए, ऐसे हक्के बक्के रह गए, ऐसा मतलब आँखें उनकी झपक ही नहीं रही थी, क्योंकि शिवजी साक्षात है ना बजाने वाले इंस्ट्रूमेंट्स। कभी कोई मृदंग बजाता है तो लोग देखते हैं अरे क्या बजा रहा है, अभी शिवजी जब बजाएँ तो क्या होगा सोचिए। और इतना अच्छा करतब देख के तो किसी का भी नृत्य करने का मन करेगा। और ये वानर जो कि उसी पर्पस के लिए थे, वो ऐसा कूदे, ऐसा उछले, ऐसा नाचे, ऐसा नृत्य किया, ऐसा परफॉर्मेंस किया, और सब कुछ इतना फास्ट कर रहे थे हनुमान जी, जैसे मन की स्पीड से। मन बड़ा फास्ट होता है ना, एक समय अमेरिका पहुँच जाए, एक समय ऑस्ट्रेलिया पहुँच जाए, एक समय अफ्रीका पहुँच जाए, एक समय क्षण क्षण में समय बदल, स्थान बदलता है मन। मन की स्पीड बहुत होती है। बोले मन की स्पीड से ये कर रहे थे सब करतब। और भगवान राम भी वो देख देख के, मानो एक भक्त और भगवान का आपस में कंपटीशन या आदान प्रदान चल रहा है। राम जी देख के तालियाँ मार मार के उछल उछल के देख रहे थे, अरे मजा आया, मजा आया, मजा आया, लाइक that. Ram भी अपना बचपन का आनंद ले रहे थे। तो यहाँ तो वही बता रहा था कि भगवान का उत्साह और भक्त का उत्साह, इधर शिव जी का, हनुमान जी का उत्साह, इधर भग-, भगवान का उत्साह। और वो इतना पीक पे पहुँच गया, इनका उत्साह, इनका उत्साह ऐसा पीक पे पहुँच गया। और फाइनली जो भगवान शिव मदारी का रूप लेके आए थे, उन्होंने अपना परफॉर्मेंस थोड़ा स्लो किया। कैसा कीर्तन है ना, फास्ट चल रहा था, फिर धीरे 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 धीरे।
स्लो हो गया। और सारे लोग जोर से ताली बजाए, कोई विस्लिंग सीटी मार रहा है, कोई बहुत प्रशंसा कर रहा है बोल बोल के, कोई सोने के सिक्के बरसा रहा है, ये लोग इसे इनाम देते हैं ना परफॉर्मेंस करने वाले को। और राजा ने स्वयं आके खूब आए कि कुछ तो मुझे भी रिवॉर्ड देना चाहिए, मुझे भी इनाम देना चाहिए। और तभी भगवान राम कुछ तो ऐसा बोले, बड़े मीठी मीठी वाणी में बोलते हैं, पिताजी मैं चाहता हूं ये वानर को मैं अपने पास ही रख लूं। दशरथ महाराज को बोला, अरे मेरा बच्चा भी कैसा अद्भुत है, बोल रहा है अपने पास रख लूं। थोड़ा उनको जैसे होता है ना, बच्चा किसी के घर पे जा रहा है, बोले मुझे ये चाहिए, तो पिता को थोड़ा सा शर्मिंदगी होती है। तो दशरथ महाराज को भी एम्बेरसमेंट हुआ। लेकिन शिव जी को, हनुमान जी को यही तो चाहिए था। अरे वो मदारी और वो वानर, अरे वो इतने उत्साह हो गए, इतने उनको रोमांच हो गया, अरे क्या इच्छा रखी है आपने। तभी वो मदारी ने उस वानर को अपने हाथ में लिया और बड़े प्रेम से राम जी की भुजाओं में, राम जी की बाजुओं में, हाथों में, बड़े कोमल कोमल हाथ थे उनके, प्रेम से बड़े हाथ थे, उसमें रख दिया। और जैसे ही वो वानर राम जी के हाथों में आए, उन्होंने अपनी आंखें बंद कर ली, अपने स्वामी के हाथ का स्पर्श अनुभव कर रहे हैं। ऐसा अद्भुत स्पर्श था उनके हाथों का। हनुमान जी को सुंदर सुंदर बात है, देखिए अब सोचिए, भगवान पहली बार जब स्पर्श करें हमें गोद में लेके, एक बालक के रूप में, व्यक्ति आंख बंद करके, मतलब वो अनुभव कभी अंत नहीं होना चाहिए, वो एक्सपीरियंस लगातार शाश्वत काल तक रहना चाहिए। उनको ऐसा रोमांच हुआ, उनके रोंगटे खड़े हो गए, पूरा शरीर आनंद में कंपन हो रहा था। और भगवान ने उनको बड़े जैसे छाती पे आलिंगन करके लगा लिया और उनकी आंखों से अश्रु प्रवाह होने लगे। हनुमान जी को लगा बस जीवन में जहां पहुंचना था, जिस लक्ष्य पे पहुंचना था, वहां पहुंच गया। और सारा का सारा अयोध्या के लोग देख रहे हैं राम जी कैसे इस वानर को बड़े प्रेम से पकड़े हैं। और तब दशरथ महाराज, अभी तक तो वो पूरा एब्जॉर्ब थे राम जी में, और राम जी कैसे वानर को गोद में पकड़े हैं। दशरथ महाराज भूल ही गए कि मैं तो जो मदारी हैं उनको कुछ देने के लिए गया था, जब उनकी तरफ ध्यान दिया तो देखा वो तो है ही नहीं, वो तो चले गए वहां से। सारे के सारे नागरिक ने देखा दशरथ महाराज उनको ढूंढना चाहते हैं, ढूंढ रहे हैं इधर उधर, वो तो कहीं मिले नहीं, क्योंकि शिव जी पिछली बार आए थे तो राम जी ने चरण छू लिए थे। इस बार शिव जी चाहते थे मैं अपने अंश के रूप में जाऊं और वहां राम जी बस अपनी कृपा दे, मुझे प्रेम दे, मुझे अपना दास समझे, वो काम हो गया। शिव जी वहां से चले गए। तो इस प्रकार से बहुत सुंदर कथा है, क्योंकि एक्चुअली शिव जी वहां से गए नहीं, वो अपने अंश के रूप में वहां पे विराजमान थे, हनुमान जी के रूप में।